हेलो गाइस, आज हम Human Rights पढ़ने जा रहे हैं। मेरा नाम रोहित और आपका मेरे चैनल Vidhi Doctor में हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं Human Rights हम पढ़ेंगे। Human Rights जस्ट बिकॉज हम एक ह्यूमन बीइंग है, हमने इस धरती पे जन्म लिया है तो ये हमें कुछ एक अधिकार है, खुली सांस लेने का अधिकार। सब फ्री जन्म लिए हैं, किसी पे कोई ठप्पा नहीं लगा स्लेवरी का, हम सबने। लेकिन इनको एक कंपैरिजन किया जाता है fundamental rights से। Fundamental rights वो राइट्स हैं जो आपको एक आपके कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा दिए गए हैं, जिनको कुछ एक सर्टेन ऐसी सर्कमस्टेंसेस है जिनमें वो छीने जा सकते हैं, जबकि Human Rights को कोई भी परिस्थितियों में आपसे छीना नहीं जा सकता। ये यूनिवर्सली अडॉप्टेड हैं। जस्ट आप चाहे किसी भी रिलीजन, रेस, कास्ट, क्रीड कहीं के भी हैं, किसी भी देश के रहने वाले हैं, इस धरती पे अगर आपने जन्म ले लिया है तो आपको ये राइट्स मिलेंगे। Simply because you are a human being. Inalienable rights है, इनको आपसे अलग नहीं किया जा सकता क्योंकि ये जीने के लिए ज़रूरी हैं। Rights possessed by every human being irrespective of his or her nationality, race, religion, sex, etcetera. अब जैसे ये आप देख पा रहे हो, ये अगर आपने जन्म ले लिया ना इस धरती पे तो जस्ट आपको ये राइट्स मिलेंगे। ये हैं Human Rights. अब इसकी history की बात करें तो 539 बीसी के अंदर एक साइरस द ग्रेट राजा थे। इन्होंने बेबीलोन सिटी को जीतने के बाद इनका दिल खुश हुआ, जैसे मोगेम्बो खुश हुआ वैसे ही ये खुश हुए और इन्होंने उस टाइम टोटली अनएक्सपेक्टेड था। आप एक बार सोच कर देखिए, 539 बीसी की मैं बात कर रहा हूँ। He freed all slaves to return home. उन्होंने कहा सब आप घर जा सकते हो जो भी इनके स्लेव्स थे, और साथ ही में ये उस टाइम इन्होंने राइट्स दे दिया कि आप अपना खुद का धर्म खुद चूज़ कर सकते हैं। 1215 में मैग्ना कार्टा आता है और फर्स्ट टाइम एक रिटर्न ऐसा डॉक्यूमेंट है और इसमें ये कहा गया कि किंग को भी लॉ से ऊपर नहीं रखा गया, किंग भी लॉ के अंडर आएंगे। 15 जून को ये आता है। बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है कि मैग्ना कार्टा आया कब। इसको याद करने का एक सिंपल सा तरीका है, फिफ्टीन, फिफ्टीन आपको इतना ही याद रखना है, जून 1215 में आया हुआ है Magna Carta, first written document in the history of human rights. फिर 1628 में पिटीशन ऑफ राइट है, इसमें भी कुछ एक राइट्स दिए गए। गलत तरीके से टैक्स लगाया जाता था, उसको भी पूछा गया कि आप ऐसा क्यों लगा रहे हैं, किंग को रोका गया। साथ ही में गलत तरीके से जिनकी ट्रायल्स होती थी उनको भी रोका गया। 1689 बिल ऑफ राइट्स, जो जिन अंग्रेज़ों ने हम पे राज किया उन्होंने भी उनके भी सिक्स, 1689 में बिल ऑफ राइट्स कुछ एक राइट्स दिए गए सिविल राइट्स सिटीजन्स को। इंग्लैंड का है ये बिल ऑफ राइट्स। फिर आता है 1776, 1776 में यूएसए की जो डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस, ये जब आज़ाद हुए थे इन्होंने भी अपने जो कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू लाइफ, लिबर्टी, ये गलत लिखा गया, एम हो गया, and the pursuit of happiness, इन सब की इन्होंने बात करी। 1789 फ्रांस का एक डॉक्यूमेंट है जिसमें कहा गया कि all citizens are equal before law.
तो ये एक क्रक्स में इसकी history हो गई है। हमें बेसिकली पता होना चाहिए कि सबसे पहली बात तो अगर human rights की ये साइरस द ग्रेट करते हैं, उसके बाद में रिटर्न डॉक्यूमेंट 1215 में आया, 1628 में पिटीशन ऑफ राइट था, 1689 में बिल ऑफ राइट्स इंग्लैंड का है, और 1776 में अमेरिका की इंडिपेंडेंस के दौरान उन्होंने राइट्स दिए, और 1789 में फ्रांस। जैसा कि आप अब देख पा रहे हो classification ऑफ human rights. अब हम इनको classification कैसे करते हैं, ये एक इंटरनेशनली लेवल पे जैसे, और एक है इंडिविजुअलिटी के बेस पे और एक जनरेशनल बेसिस पे। इंटरनेशनल बेसिस पे आपको इसका एक universal declaration of human rights आया, UDHR। नेक्स्ट हम वीडियोस में उन्हीं पे बात करेंगे, इनका कैसे classification है, कहाँ कहाँ इनका प्रोटेक्शन दे रखा है। अभी के लिए इतना समझ लो कि UDHR 1948 में जो आया हुआ है, 10 दिसंबर को ये लागू हुआ था, 10 दिसंबर 1948। तो इसमें आर्टिकल जो आपके दिए हुए हैं 3 से लेकर 21 तक, आर्टिकल 3 टू 21 सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स की बात करता है, और आर्टिकल 22 से लेकर 28 तक economic, social and cultural rights की बात करता है। इंटरनेशनल बेसिस पे हम जो classification करेंगे ये दो हो जाएंगे, एक में आ जाएगा civil and political rights and दूसरे में आ जाएगा economic, social and cultural rights. Economic, social and cultural rights आ जाएगा। इंडिविजुअलिटी की बात करें तो ये कह रहे हैं कि इन दोनों को अलग नहीं किया जा सकता। बाकी कई क्रिटिक्स कहते हैं इन दोनों का नेचर अलग है, जैसा कि ये लोग मानते हैं इकोनॉमिक एंड सिविल जो सोशल कल्चरल राइट्स है ये पॉजिटिव इन नेचर होते हैं और सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स है वो नेगेटिव इन नेचर होते हैं। लेकिन इंडिविजुअलिटी के बेस पे हम ये कहेंगे कि इनको डिवाइड नहीं किया जा सकता दोनों को। जनरेशनल बेसिस, ये इस टाइम का नया फॉर्मूला है जो कैरल वेसक का नाम इस पे आता है। कैरल वेसक, इन्होंने ये बताया कि जनरेशन के बेस पर है। जनरेशन में फर्स्ट जनरेशनल कौन से हैं, सेकंड जनरेशनल कौन से हैं और थर्ड जनरेशनल कौन से हैं। इन्होंने फर्स्ट जनरेशनल जो सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स हैं उनको बोला, और सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स को कहा कि ये लिबर्टी ओरिएंटेड है, सबसे पहले हमें लिबर्टी चाहिए, स्वतंत्रता चाहिए हमें सबसे पहले। जैसे राइट टू लाइफ हुई, सिक्योरिटी ऑफ इंडिविजुअल हुई, टॉर्चर, स्लेवरी, इन सबसे हमें फ्रीडम चाहिए, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन चाहिए। तो ये सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स हैं जो अभी मैंने बताया UDHR के आर्टिकल थ्री टू ट्वेंटी वन में ये बात की गई है। ये वो राइट्स हैं जो सबसे पहले फ़र्स्ट जनरेशनल राइट्स होंगे। कैल वसक, ये मैं सही प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूँ, नहीं पकड़ रहा, ये आप देख लेना। लेकिन फ़र्स्ट जनरेशनल जो राइट्स हैं वो सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स हैं, इनको लिबर्टी ओरिएंटेड कहा जाता है। अब आपको ये भी पूछा जा सकता है कि फ़र्स्ट जनरेशनल राइट्स कौन से हैं। सेकंड में हम बात करें तो सेकंड जनरेशनल राइट्स है economic, social and cultural rights. ये है सिक्योरिटी ओरिएंटेड। पहले हमें चाहिए थी स्वतंत्रता, अब आए हम सुरक्षा की तरफ। तो सुरक्षा की तरफ इसमें जैसे राइट टू वर्क है, एजुकेशन है, रीजनेबल स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, फूड है, शेल्टर है, हेल्थ केयर है। ऐसे प्रोविजंस हमें हमारे संविधान में भी मिलेंगे, उन सब की हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। लेकिन just for the sake of knowledge हम बात करें classification, इनको क्लासीफाई तीन ग्राउंड्स पे किया गया है, इंटरनेशनली बेसिस पे, फिर थर्ड जो है थर्ड जनरेशनल सॉलिडरिटी राइट्स। ये अब आज का जो कॉन्सेप्ट है, हम ये कहते हैं कि हमें प्रोटेक्शन फ्रॉम डिस्ट्रक्शन चाहिए, right to culture, political economic development चाहिए, सेल्फ डिटर्मिनेशन चाहिए। तो ये एक डिबेटेबल इशू है। अभी जो थर्ड जनरेशनल राइट्स है ये डिबेटेबल इशू है। साफ़ सुथरा वातावरण चाहिए, तो ये भी जीने के लिए सब कुछ ज़रूरी है। इनको तीन चीज़ों में डिवाइड किया गया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या बात करेंगे, इनका प्रोटेक्शन किस किस ग्राउंड्स पे दिया गया है। जैसे यूनिवर्सल बेस पे हो गया, फिर रीजनल बेस पे हो गया, and third we will talk कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इनका प्रोडक्ट प्रोटेक्शन कैसे है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये समझ में आया होगा। जैसे हमने इस वीडियो में क्या पढ़ा, सबसे पहले हमने ये पढ़ा what are human rights, ये होते क्या हैं, मानव अधिकार क्या हैं और fundamental rights क्या हैं, इन, इनके बीच में हमने पढ़ लिया। फिर हमने history में बात करी, history में उन्होंने बेबीलोन जीता तो उन्होंने ये बोला 532 बीसी बिफोर क्राइस्ट, तो उन्होंने खुश होके स्लेवरी के जो उनके थे उनको छोड़ दिया और साथ में कहा आपको अपने धर्म को भी चूज़ करने का अधिकार। रिटर्न डॉक्यूमेंट सबसे पहले आया 1215 में, सोलह सौ नवासी की हमने बात करी और ऐसे करके 1776 यूएसए का ये सब डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं। बाद में हमने बात करी इनके classification की, कि classification किन किन ग्राउंड्स पे किया जाता है। एक ग्राउंड हो गया आपका इंटरनेशनल लेवल और सेकंड आपका हो गया इंडिविजुअलिटी एंड थर्ड हो गया जनरेशन के बेस पे, जिनमें नाम आता है कारल वसेक का। उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें आपको पसंद आ रहा है तो। Thank you. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Tata bye.